हेलो स्टूरेंट्स वेलकम् तू माई यूटूब चैनल सी एचसी प्लस्टू फिजिक्स ब्रीप स्टड़ी इन क्विक टाइम एटी छोट छोट वीडियो मूँ अपलोड करी भी चेस्टा करी भी डेली अपलोड करी आपाई जोदी भल ला गिला तम्हें लाइक कर दवा च चाहर सी कर दढ़ी तो वीडियो क्यों गुटिव और प्रति वीडियो रमुग वीडिया नोट्स भी तम्हें तक कु डाउनलोड करी पार वई जो डाउन एरो अची याख को क्लिक करला परे समय लिंक पाई जीबां डाउनलोड करी पार वा अलनास्त रेंपोर्टेंट जि में किछीटा salt examples करिला related to Kirchops law and Christian bridge एब किछीटा unsolved problems करिवा जारो मूं hints दे भी I hope तुमें ट्राय करी की solve करी परिवा दगा प्रथा में example number 50 एठीक होँची दुटा cell होची तरो EMF देदला आउ internal resistance देदला नाउ एठीक होईला जे एमानों करो negative terminal टा जोइन हेची गोटे वायर रे जारो resistance होची 6 ohm आप पोजिटीव टर्मिनल मध्य होसें गोटे वायर जोइन हेची जारो resistance होची 6 ohm ता प्रे गोटे 3rd वायर होची हेविग रेजिस्टेन्स 8 ohm वुचिज चनेक्टिंग दे मिट पोइंट्स अफ दे टू वायर होची तो क्वेश्चेन आमको पोचावची वाट विल बी दा पोटेंट्याल डिफरेंस एड दा एंड अप दा थार्ड वायर माने यह जो 8 ohm बाला रेजिस्टेन्स रे तो लेट अस ड्रो दो सार्कीट डायग्राम एज पार दो क्वेश्चेन तो दखो एकोवालेंट सार्कीट डायग्राम टा एह बढ़या हाबा एठी दखी पाउर्थ तो मैं दूटा सेल आमें ने इचो दिस वान हेविग एमफ 1.5 बोल्ड अड दिस वान हेविग एमफ 2 इन्टरनल रेजिस्टेंस 2 ओम आउ 1 ओम हैला तापरे एटा हेला तमारो गोटे वायर 4 ओम बाला एटा गोटे वायर 6 ओम बाला हैला आव एटा हूँची तमारो जो थार्ड वायर having रेजिस्टेंस 8 ओम current एटा हाँची E1 रेहला I1, E2 रेहला I2 ओम तमारो थार्ड रेजिस्टेंस ओम आउब्योसली मिसी जिवान माने I1 प्लस I2 so this is about the circuit diagram एबे आमरो काम हो हैला दूइटा जहेतु दखो योटी मैस होची एटा हैला मैस 1 और एटा हैला मैस 2 okay so दूइटा जाको मैस रेह आमें obviously किर्चाप लोग जबे अपलाई कोरी बा किर्चाप सेकेंड लो okay so मैस 1 और मैस 2 रे किर्चाप सेकेंड लो अभे अपलाई कोरी कि आमें I1 और I2 रोग भेलू पाई जिवा now potential difference जो कही ची at the end of the third where obviously थार रेजिस्टेंस रेह जेतु 8 ohm और कोरेंट जेतु फ्लो कुरची I1 प्लस I2 so AR value हाई है जिवा potential difference 8 in 2 I1 प्लस I2 प्लस I2 प्लस कर दबो I1 I2 रोग तो भेलू पाई गलाई किर्चाप सेकेंड लो यूज करी बो equation 1 बाहरी बो I1 I2 रे equation 2 मध्यसम्ति बाहरी बो I1 I2 रे सेठो तम्हें solve करी बो जम त्यामें solved examples रे कोर थेला so that you can get the value of I1 and I2 okay दखो अब नेक्स्ट प्रोब्लेम को जिवा number 51 एठी कोईची गोटे हुष्टन ब्रे जाची having arms of resistance 1,2,3,4 ohm चारिटा arm रो resistance दे देला तपर कोईची गोटे galvanometer जार रेजिस्टेन्स होची 5 ohm is connected to the junction of 1 and 4 ohm coil and of 2 and 3 ohm coil so question को बो ध्यान से पड़िवा हमें सो बड़े मने रखो question को ध्यान से पड़िवा सही सावर ही तभर circuit diagram रहें फुष्टन ब्रीज रे थी बा सभू प्रकार example रे depend करो तम्हें केत्वे neat and clean circuit diagram टाकु draw करी पर चो ऐज पर दो question so तो अप्ताबर है गोड़े 2 ohm coil accumulator having negligible resistance is connected to the other two junction question पचारची calculate the current through the galvanometer so यहाँ पाई मोद्ध हो हमें circuit diagram टा त्यारी करी बा देखो एठी पाई मोद्ध हो circuit diagram टा एठी जे बेरी typical circuit diagram देखी पर्थो एठी चारी टा आर्म मोची having resistance 1 ohm, 2 ohm, 3 ohm and 4 ohm current से तिरे बाहर सार्कीटरे तमरो एठी गोटे 2 volt रो बेटरी लागीची एकुमिलेटर जागू को आईची negligible resistance बाहरे current flow करूची i i एठी दुई भागरी बिभकत रहला गोटे पार्ट रहला i1 गोटे पार्ट रहला i-i1 फिगोट्टि ये complicated देखा योगते लेवी बुजी बाको चेस्टा करूँ एठी गालवानमेटर जो current flow करूची i g याकु से भाहर करियो आकाई यू question रहा कोहीची accordingly एठी आमोरा उपर थिवा current ही जिवो i-ig आओ ये साइट रहे i-i1 फ्लस ig येला so we have here three numbers of masses finita mass येठी होची पिलाने येला प्रथम मेश्टा तम्ये लेप्ट साइट रहे देखी पार्थुबो this one एई पोट्टा येला जोटा मुख आउधर आउटलाइन ट्यार कुट्ची गोट्ची नेक्स्ट सेकेंड मेशला एई टा ओके आउ थार्ड मेशला बाहर पोट्टा ये जो बाहर जेटा आची तोड़ो आडू येम ती जिवो इला जो देट ये टू ओम आउट थाउम रो रेजिस्ट्टन्स इंक्लूड हाबाँ सो सही कोथा आमें करीबा तिनीटा जाकोब मैशरे आमें किर्चोप सेकेंड लो एपलाय करीबाँ एककोड़िंगली आमें तीनीटा एक्वेशन पाएबा सेथिरू आमें करीबा आई वान आबंग आई रो भेलू आशिवो इन्टाम्स अब आई जी तको पुणी आगोकू सिम्पल मैथेमेटिकाल सोलूशन होची सो देट मुआ एठी आव डीटेल द करी पारी भीनी सो तको आब में सॉल्ब करीकी तम्हें पाई पारीबो नेक्स्ट आई जी रो भेलू टिक्की खाली प्रोब्लेम टिके अच्छी जाहार मैथेमेटिकाल रे आवन होले किछी अस्विधा नेक्स्ट प्रोब्लेम नंबर इस 10 ohm register and second the potential difference between these two points A and B सो याको स्वाल करीवा को हले टिके आम्ये कोरें रो डायरेक्षन घुडा आव पॉइंट्स घुडा आव टिके डेजिनेट करताबा दख डेजिगनेट कला परे आमारो एई बढ़े आसीव कोरेंट रो आमें एठी एरो हिसाब रेजिगनेट कर दीचु दख एठी हेला गुटे कोरेंट i1 एठी गुटे कोरेंट i2 एबंग टोटाल कोरेंट एठी आसीवला i1 प्लस i2 पूनी सेही कता आमें करीबा एठी जाखा दुइटा मैस ओछी दिस दे फर्स्ट मैस और दिस दे असेकेंड मैस कहला दुइटा जाखा मैस रे आमेंबे किर्चाप second लोग कोके पारीबा accordingly तम्हें दुटा equation पाईबो in terms of i1 and i2 ताकु solve करला परे तम्हें पाईबो i1 आउ i2 रो value 5 जिबो so that current flowing through the 10 ohm register जोटा कोईची i1 plus i2 कर देले तमारा result 80 जिबो second bit I have question करची potential difference केते हबो between the points a and b तो एथी पाईए कॉण करिवा suppose the potential at point a is va and at the point b is bb ताले एए रूब b पर जनतो potential difference केते हबो आमको कोईची so एथी पाई आमें कॉण करिवा पूण ही आमें किर्चाप्स voltage लो लोगेवा एठी हब आमरो va minus bb will be equal to 2 minus 20i2 okay 2 हेला तमरो i2 भोल्ट रो बैठेरी आओ तमरो i2 हेला जो current flow करूची okay mt okay this is the value of i2 i2 रो भेलो तम्हें पाई सार चा so एथी पूण करिकी तम्हें va minus bb तो potential difference calculate करिवारी बाओ okay next problem को आमें जीबा number 53 एठी को हुची if the resistances in the three successive arms of a balanced bridge western bridge ता रो भेलो देदेला मनें एठी एटा हैला तमरो p q आओ r रो भेलो देदेची calculate the resistance of the galvanometer g रो भेलो पचावची so आमें relation आमें जाणी चू p by q equal to r by g हुए और एई relation रो g equal to केते भाहरी बाओ g equal to भाहरी जीबा r by p into q एला so बेलो आमें पूट करीकी 0 बेलो एठी एजीली calculate करी पारी बाओ next problem number 54 को आशा एठी को हुची दुईटा cell अची having emf this much and internal resistance this much now they are connected in parallel to an external resistance calculate the current in each of the three branches so a problem exactly similar problem I mean solved examples number 26 रे को रिसार चू so आको मौँ रिपिट करूनी okay अबे आको बढ़िवा number 55 एठी को हुची गुटे विस्टान बिरे जाची तरह it contains 10 ohm resistance in the arm AB 100 ohm in BC 500 ohm in CD then 50 ohm in DA and galvanometer is having a resistance 200 ohm between the points B and D यहला दगा चित्रा देईनी किन्तों आमको notation गुड़ा देईची ABCD को जेकी सो आमको चित्रा आंकी बागो पोड़िवा ताब रेको जे accumulator माने जो source of EMF लागीची having voltage 2 volt and negligible internal resistance connected between A and C question पचार ची what will be the current in each of the arm तो प्रथम कथा एठी जोदिया आमें balance condition गुजिवा ताहले galvanometer रे 0 current flow करीवा तो BD रे तमारो current 0 ही जिवा दखाटी answer देईची ओके बाखी बाहु गुड़ा रेकेत्या current हबो for that we have to draw the circuit diagram तो दखो circuit diagram टा तमारो पाख़ बाखी एई बढ़या हब तमारो एठी बाहरे 2 volt रो बेटरी लागीची हैला current जाओ चीव externally I then it gets divided at this point कुटे हला I1 आ कुटे हला तमारो I2 सो एठी जहतु गालबानो मेटर जो 200 ohm रो एठी 0 current flow कोरची जो एपाटको आव नेवार ही नहीं सो एठी दखो I1 आ 10 आव 100 ohm रो series combination रे कला similarly I2 पच्चास आव 500 रो series combination रे एठी जाओ ची सो इछी नहीं एठी तमारो I1 रो भेलू आसी जीवा the voltage divided by voltage आला 2 volt divided by 10 आव 100 जिमतिको इली सो 110 हैला आव I2 रो भेलू आसी जीवा voltage again 2 divided by 50 आव 500 हरा सो 500 हर पच्चास series combination रे देखेवा यारो ratio काढ़ीवा यारो भेलू एठी की संगेरे match करीवा नेक्स्ट प्रॉब्लम को आसा नमबर 56 एठी कोची तिनीटा बैटरी आची से मनंकरो voltage एठी दला 3 volt दन resistance तांकरो internal resistance एठी 0.1 0.15 and 0.2 ohm बली दला दे आर connected in parallel and the combination is in series with a 2.354 ohm रा रेजिस्टर अची दुटा जिन्स एठी पच्चालला equivalent resistance पच्चालची and second रे equivalent voltage पच्चालची परे equivalent resistance कोठा जोवासीला सीरी थी पई आमें एठी पिक्च्चो टा फरस्ट circuit डाइग्राम टा फरस्ट आंकी बा दखो आमोरे एठी circuit डाइग्राम टा एई वोड़े आप आका पकी हबो दखो एठी तीनीटा जाको एठी बैटरी पारलेल रेओची सो एई ती नीटा रेजिस्टेंस को आमें पारेलल कॉम्बिनेशन कोरी की equivalent resistance पाई पारीबा सितिरे 1 by R dash equivalent resistance जोदी R dash अला सो 1 by R dash equal to 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by R3 पारीबा R dash जत्ती की आमें पाई ला that will be in series with this external resistance 2.354 सो resistance अब कते हीजबो R equal to R dash plus 2.354 सो R dash रा value पूट करी की आमें resistance पाई पारीबा next problem number 57 गवास एठी गुटे विस्टन ब्रीज रे से कोची 0.1A रा current flow कोरूची and it consists of 3 arms having 10 ohm resistance 4 नमबर राम राय resistance हला 11 ohm current पोचार ची गल्वानमेटर रकेते हवा जोदी तार resistance 100 ohm सो एकुबलेंट सारकीट डियाग्राम पकापकी एवड़या हवो एठी आमको outside current i रा value देई देची हैला सो एठी आमको गल्वानमेटर कोरेंट मने ig रा value आमको पचार ची सो सही को था एठी दुईटा मेस होची एठा हेला first मेस एठा हेला तमरो सेकेंड मेस दुईटा मेस रामें किर्चप्स बोल्टेज लोकिर्चप्स जो सेकेंड लोटा यूज करीबा दुईटा equation obviously पाईबा आगरू भी एई भड़या problem करी चू सो एई दुईटा equation को solve करीकी तमें i1 आव आई रा value पाईबा thereafter you can get the value of ig so numerical data केची देई नी internal resistance देदला r1, r2 they are connected in parallel to the end of a wire wire resistance देला r एबे से पोचावर ची calculate the current through the wire so let us draw the equivalent circuit एई बोड़या एठी equivalent circuit टा हाब देखी पाटतो वो एठी दुईटा बेटरी होची having emf e1 and e2 so एठी आमे मेस मद्ध्य दुईटा पाईबा गोटे मेस आमरो उपरे आसी बहुँआ दाखो इए टोप मेस टा इवड़या आसी बहुँआ external resistance एठी common रोहीब ओके top emf को यह attach करी किरोहीब आगोटे मेस तोड़या आसी बहुँआ इवड़या voltage लो किर्चाफ second लो यूज करीबा thereafter we can get two equation after solving the two equation we can find the value of i1 and i2 तपरे आमकू question जो पचेर ची calculate the current through the wire मने i1 plus i2 we can easily calculate i1 or i2 रो value पोट कर देला i1 plus i2 total current through the wire बहुरी जीबा ओके THANK YOU झाल